अस्सलाम वालेकुम।
নাজিয়া, নমস্কার। নাজিয়া, এই যে বালিগঞ্জ থেকে Babul সুপ্রিয়কে এবং আসানসোল থেকে Shatrughan Sinhaজিকে তৃণমূল কংগ্রেস প্রার্থী করলো, কি বলবে এই বিষয়টা নিয়ে?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि पूरे पश्चिम बंगाल के करोड़ों की आबादी में श्रीमती mamata banerjee को, हमारी मैडम चीफ मिनिस्टर को एक भी बंगाल का मुंह नहीं मिला। हजारों किलोमीटर दूर बिहारी बाबू को वो उठा कर कर लेकर आई हैं पश्चिम बंगाल के जनता के मुंह पर थोपने के लिए। मुझे ऐसा लगता है कि जनता के फंडामेंटल राइट्स को खामोश कराने के लिए शायद श्रीमती mamata banerjee कम पड़ गई थी, जो अब खामोश बोलने के लिए Shatrughan Sinha को वो उठा करके लेके आ गई हैं। मैं तो आश्चर्य में हूँ कि ये पूरे पश्चिम बंगाल में, क्योंकि उन्होंने खुद इन फ्रंट ऑफ कैमरा कहा था कि যারা বাঙালি থাকে ওদেরকে বাংলা শিখতে হবে। ওনার বাড়িতে যা মেয়ে আছে, যা কাজ করে, ওরাও বাংলা শিখে গেছে, এখন খুব ভালো বাংলা বলছে। আমরাও বাংলা শিখে গেছি। দিদি, দিদির মনি একটা কথা ছিল, ভাই বাংলা শিখতেই হবে। আমি তো বাং-, বাঙালকে খুব ভালোবাসি, তার জন্য আমিও বাংলা একটু একটু করে শিখে গেলাম। बिहारी बाबू बिहार से उठ करके जिनका पैर नहीं जम पाया पटना में, जिनको पटना की जनता ने थूक दिया, जिनके बेटे को कांग्रेस के टिकट पर पटना की जनता ने बिल्कुल रुसवा कर दिया, जिनको 2019 के इलेक्शन में जो कांग्रेस के कैंडिडेट बन करके रविशंकर प्रसाद जी के ऑपोजिट में वो खड़े हुए थे साहेब, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसी से, वहां पर बुरी तरीके से मुंह की खाई Shatrughan Sinha ने। बिहार, बिहारी बाबू होने के बावजूद बिहार की जनता ने उनको एक्सेप्ट करने से इनकार किया और वो बिहारी बाबू 1000 किलोमीटर का फासला तय करके आज श्रीमती mamata banerjee के आंचल में छुपने आए हैं, आसरा लेने आए हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि बंगाल की जनता उनको वोट किस बलबूते पर करेगी। क्या बंगाल की पॉलिटिक्स के बारे में ब-, हमारे बिहारी बाबू Shatrughan Sinha जी को कुछ भी इल्म है? क्या बंगाल के क्रिमिनल एक्टिविटीज के बारे में उनको इल्म है? क्या बंगाल के जिहादी नेचर के बारे में उनको इल्म है? क्या उनको पता है कि स्टेट गवर्नमेंट जिस रूलिंग पार्टी का आंचल उन्होंने पकड़ा है वो रूलिंग पार्टी मासूम लोगों की हत्या करवाती है? क्या उनको पता है कि यहाँ गोरी, गोरू प्रचार का कारोबार चलता है? क्या उनको पता है कि शारदा नारदा चिटफंड में ये चिटफंड की रानी है जिसका आंचल उन्होंने पकड़ा है? मैं उनसे पूछना चाहती हूँ कि 112 22 करोड़ की इमूवेबल प्रॉपर्टी और पैसा रखने वाले बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा जी और 103 करोड़ पॉइंट सेवनटीन करोड़ों का एसेट रखने वाली उनकी धर्मपत्नी जो हैं, क्या वो शारदा नारदा चिटफंड वाले जो मासूम जो लोग जो मरे हैं अपने उस इमूवेबल प्रॉपर्टी से कुछ हेल्प करेंगे शारदा नारदा चिटफंड वाले को? क्या इन बिहार की बिहार की जनता को रुसवा करने के बाद, बिहार की जनता को लूटने के बाद वो भी बंगाल लूटने ही आए हैं? ये भी एक सवाल उठता है। द थर्ड थिंग इज कि शत्रुघ्न सिन्हा जी ने कल ही एक नेशनल न्यूज चैनल में कहा कि उनके ऊपर कोई क्रिमिनल केस नहीं है।
হুম।
मैं उनको याद दिला दूं कि 2017 में without permission to the concern department उन्होंने अपना हेलीकॉप्टर प्रचार के वक्त में एक ऐसे कैंपस में उतारा था जहां पर उन पर उनके ऊपर केस चल रहा है जो अभी भी पेंडिंग है। अगर जनता को याद होगा तो जनता समझ ले कि वो केस नंबर जो है 53 है और 2010 में उनके ऊपर फाइल हुआ था और सेक्शन जो, जो थे उनके ऊपर वो 118 और 123 के थे, जिसमें आ, बिहार की जनता के पीस को वायलेट करने की उन्होंने कोशिश की थी और without any permission to the concern department उन्होंने हेलीकॉप्टर उतारा था। अब आप मुझे बताइए कि इतनी इमूवेबल और मूवेबल संपत्ति रखने वाला आदमी, इतना बिहारियों को लूट कर अपना पैसा जमा करने वाला आदमी, इतना नाच गाना गाना करने वाला आदमी, मुझे ऐसा लगता है कि श्रीमती mamata banerjee को एक भी आदमी ढंग का दिखाई नहीं देता है। जैसे हम चिड़ियाखाना जाते हैं ना तो विभिन्न प्रकार के प्राणी हमको दिखाई देते हैं। किसी केज में हमको शेर भी दिखता है तो बंदर भी दिखता है तो चमगादड़ भी दिखता है तो गीदड़ भी दिखता है। उसी तरीके से हमारे पश्चिम बंगाल के रूलिंग पार्टी में हम कभी टिकटॉक हाफ पैंट वाली मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को देखते हैं, कभी बिकिनी वाली मंत्री की बेटी को देखते हैं, कभी शैंपेन और नंगे कपड़े वाली मंत्री की बेटी को हम देखते हैं जो पॉलिटिकल मैदान में आकर के जनता के सामने साड़ी पहनकर चली आती हैं। कभी हम नाचने गाने वाली को, कमर हिलाने वाली को देखते हैं, और अब तो हद हो गई कि खामोश बोलने वाले नेता को भी हमको देखना पड़ेगा। मुझे नहीं लगता है कि ये डिसीजन श्रीमती mamata banerjee का सही है और मुझे ऐसा यकीन है कि आसनसोल की जनता ने जो मायूसी देखी थी बाबुल सुप्रियो को जिता करके दो बार, जो आसनसोल की जनता ने जो सफोकेट किया था, वो दोबारा ऐसे किसी भी कैंडिडेट को जिताएगा जो किसी और फ्रेटर्निटी से आता है, जो किसी और फील्ड से आता है, जो जनता के दुख सुख में नहीं खड़ा होकर के वो जनता को लूटने में और जनता को खसोड़ने में जिसका दिमाग लगा रहता है।
अब आती है बात कि श्री, श्रीमती mamata banerjee ने बालीगंज से बाबुल सुप्रियो को दे दिया है टिकट। बाबुल सुप्रियो का देखिए, हम सबको पता है, पूरे इंडिया को पता है कि बाबुल सुप्रियो ने नाम, शोहरत, पैसा सब कुछ कमाया भारतीय जनता पार्टी से। भारतीय जनता पार्टी में जब वो आसनसोल से सेकंड टाइम जीते और वो जनता को जवाब नहीं दे पाए कि उन्होंने काम क्यों नहीं किया, तब उन्होंने bjp, bjp से जाकर के श्रीमती mamata banerjee का आंचल पकड़ लिया। अब आंचल पकड़ लेने से जनता आपसे सवाल ना पूछे ये तो हो नहीं सकता है, ये तो, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। और हम सबको पता है कि गाने बजाने का कारोबार उनका बिल्कुल खत्म हो चुका है, उम्र भी हो चुकी है, आवाज एक से एक हिंदुस्तान में आ चुकी है, इनकी आवाज कहीं ना कहीं शोर में दब, दब चुकी है। तो और जिस तरह से इन्होंने मुसलमानों को गालियों से नवाजा था बाबुल सुप्रियो जी ने, जिस तरह से इन्होंने मुसलमानियों को, मुसलमानों को डेफोमेटरी लैंग्वेजेस से नवाजा था, जिस हिसाब से इन्होंने मुसलमानों को नीचा देखा था, जिस हिसाब से अपने आसनसोल के क्षेत्र में हर एक मुस्लिम इलाके को वो इग्नोर करते थे और कभी भी वहां पर कदम नहीं रखते थे। मैं बता सकती हूँ कि कुल्टी है और भी ऐसी कई जगह है जहां पर बाबुल सुप्रियो अपने इलेक्शन के वक्त में भी कदम नहीं रखते थे क्योंकि वो इलाका मुसलमान का था। अब ऐसे वक्त में क्योंकि प्रचार में श्रीमती mamata banerjee कहा जाता है कि मुसलमानों की मसीहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो पढ़ देती हैं। तो ऐसे सिचुएशन में अब बाबुल सुप्रियो जो मुसलमानों को हर वक्त लात जूता ही करता रहता है, प-, बालीगंज में आपका 28% के लगभग मोर और लेस मुसलमान है।
হুম।
कौन मुसलमान ऐसा होगा जो उनको वोट देगा?
ইমান, আহ, ইমামদের যে অ্যাসোসিয়েশন আছে সেখান থেকে ইতিমধ্যেই কিন্তু, আহ, বলা হয়েছে এবং বিরোধ করা হচ্ছে যাতে বাবুল সুপ্রিয়কে বালিগঞ্জ থেকে টিকিট না দেওয়া হয়, নামটা অন্য কারুকে প্রার্থী করা হয়। অলরেডি সেটা ববি হাকিমকেও জানানো হয়েছে। কি বলবে তাহলে?
देखिए, मैं तो पहले ही कह रही हूँ कि जो वाकई में इस्लाम को मानने वाले मुसलमान हैं, जो वाकई में सुन्नत रसूल को मानने वाले मुसलमान हैं, जो वाकई में अपने मुसलमान होने पर बहुत फख्र करते हैं, जो वाकई में कुरान को बामायने पढ़े हैं, जो चाटुकार्ता मुसलमान है, जो डकैत मुसलमान है, जो tmc पार्टी का झंडा डंडा लेकर हो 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 करते हैं, जो ममता को ही अपना, अ, रिचुअल, अ, समझते हैं, उनके बारे में मैं बात नहीं कर रही हूँ।
হুম।
जो वाकई में कुरान को ही अपना सब कुछ मानते हैं वो मुसलमान बाबुल सुप्रियो को एक्सेप्ट नहीं करेगा। और मैं कॉन्ग्रेचुलेट करूंगी इमाम एसोसिएशन के प्रेसिडेंट को जिन्होंने आवाज उठाई है। उन्होंने साबित किया है कि वो पक्के मुसलमान हैं। उनको पता है कि जो मुसलमान को लात मारता है उस वो किसी भी पार्टी में चला जाए उसको जगह नहीं मिलेगी। मैं भी मुसलमान हूं, मैं भी भारतीय जनता पार्टी पिछले 5 साल से कर रही हूं, लेकिन मैंने आज तक कभी भी मुसलमानों को बेइज्जत नहीं किया है। मैंने कभी भी मुसलमानों के अगेंस्ट में कुरान से बाहर निकल करके कुछ नहीं कहा है। मैंने ट्रिपल तलाक पर आवाज उठाई थी क्योंकि कुरान भी कहता है कि तलाक बुरी चीज है।
मैंने पॉलीगेमी और हलाला पर आवाज उठाई क्योंकि कुरान कहता है कि गलत चीज है। मैंने कहा कि लव जिहाद नहीं होना चाहिए, लव जिहाद पर एक्ट बनना चाहिए। तो मैंने अपने मुसलमान कौम की लड़कियों को सेव करने के लिए कहा कि जितने मुसलमान लड़के हैं वो हिंदू लड़की से ना शादी करके हमारे मुसलमान लड़कियों से ही शादी करें। तो मैंने मुसलमान महिलाओं के फेवर में काम किया। मुझे किसी का भी तलवा चाटने के लिए, अपने पोस्ट पोजीशन को बढ़ाने के लिए अपने इस्लाम से गुरेज नहीं करना है। तो बाबुल सुप्रियो ने तो जोश जोश में अपना होश खो दिया और होश खो करके वो शायद ये सोचने लगे कि पता हम हम ही भगवान बन चुके हैं। लेकिन आज इमाम एसोसिएशन की तरफ से जो मुद्दा उठा है, मुझे ऐसा लगता है कि अगर पश्चिम बंगाल में बालीगंज कॉन्स्टिट्यूएंसी में सही मुसलमान है तो धरना पे बैठ जाए कालीघाट के बाहर, श्रीमती mamata banerjee का पुतला फूकें, श्रीमती mamata banerjee के नाम पर काला काला कपड़ा दिखाएं और काले काला मिचिल निकाले बेयरफुट कि हम Babul Supriyo को एक्सेप्ट नहीं करेंगे और Babul Supriyo को किसी भी मुसलमान को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। तब भी अगर श्रीमती mamata banerjee उनको नहीं हटा रही हैं और दूसरा कैंडिडेट नहीं ला रही हैं तो बुरी तरीके से उनको हराना चाहिए। यही मुसलमानों के, के लिए इस वक्त जिहाद होगा।
একটা প্রশ্নে যাব, Babul Supriyo নিজেই কিন্তু একদম সংবাদ মাধ্যমের সামনে এসে বলেছে যে মন্ত্রিত্ব থেকে অন্যায়ভাবে আমাকে সরিয়ে দেওয়া হয়েছে, তাই জন্য আমি tmc জয়েন করেছি।
<laughs> देखिए, मुझे बहुत सारी चीज़ों पे ना हंसी आ जाती है।
কি বলবে?
देखिए, Babul Supriyo की बात को तो मैं ऐसे भी लेती नहीं हूँ। उनकी बातों में कोई एथिक्स होता नहीं है और कोई भी एक पॉलिटिकल बात रखने का जो तरीका होता है वो शायद दस साल में सीख भी नहीं पाए। एक मंत्री के पोस्ट पे रहे, दो बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, थर्ड टाइम में उन्होंने तो खैर दगा ही दे दिया।
হুম।
तो इतनी डिसलॉयलिटी वाले आदमी और अनसोफिस्टिकेटेड आदमी के मुंह से कभी भी अच्छी बात निकल नहीं सकती है। ये कहें कि उनकी क्रेडिबिलिटी भारतीय जनता पार्टी को समझ में आ चुकी थी कि ये काम करने के काबिल नहीं है। आप किसी चेयर पर बैठते हैं तो किस लिए बैठते हैं? जनता का काम करने के लिए बैठते हैं। अब आसनसोल में अगर काम नहीं हुआ और फिर भी आपको मंत्री पद चाहिए और आपको मंत्री पद नहीं मिला, आपको पचास सिक्योरिटी नहीं मिला, तो आपने आप जाकर के एक औरत के आंचल में आप छुपने की कोशिश कर लिए, आसरा पाने की कोशिश कर लिए। देखिए, जनता बहुत होशियार है, जनता अब बहुत स्मार्ट हो चुकी है। जनता को हर कुछ पता है कि हमको किसको चुनना है और किसको नहीं चुनना है। Babul Supriyo ने इस्तेमाल किया bjp को, ये पूरा पूरा देश जानता है कि Babul Supriyo ने इस्तेमाल किया bjp को, ये भी पूरा देश जानता है। किस तरह से उन्होंने अपनी ड्यूटी और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से उन, उन्होंने अपने आप को पीछे किया, ये वो बहुत अच्छे से जानते हैं। और आज अगर गूगल पे सर्च किया जाए तो पता चलेगा कि उन्होंने जनता के लिए कोई काम नहीं किया था। तो गाने बजाने वाला आदमी गाना बजाना करे वही ठीक रहेगा। अगर नहीं मिल रहा है बॉलीवुड में गाना फाना तो भजन फजन गाएं, इसमें प्रॉब्लम क्या है?